किसान भाईयों हमारे यहां जो फल यो सब्जी परिक्षन है उसके भी हम उत्पात तियार करते हैं हमारे यहां इसके लिए भी एक इकाई है और वहां पर महिलाओं को प्रसिक्षन दिया जाता है इससे हम दिभिन प्रकार के जेम, जेली, अचार, मुरब्बा तियार करते हैं और इसको भी हम किसानों तक यहां तक पहुचा रहे हैं इसके अलावा चुकि जेविक खेती को इस समय बढ़ावा दिया जा रहा है इसको देखते हुए हमारे हां जेविक उर्वरक बनाने की काई लगाई गई है इसमें हम राइजोबियम कल्चर, पी-एजबी, एजेटोबेक्टर, एजोइसपैरलम जेव उर्वरक तियार करते हैं और बहुत ही कम लागत में हम इसको किसानों तक पहुँचाने का प्रयास कर रहे हैं तथा इसके बारे में हम विभिन क्रिसी विज्ञान केंदरों के माध्यम से किसानों को सला देते हैं कि जेविक खेती के लिए इनका प्रयोग जरूर करें, इनकी कीमत भी कम होती है, किसानों को घर बेठे, उनके घर के पते से हम इनको पहुचाने का कारे करते हैं, यह त्रेमासीक पत्री का है और इसमें जो लेटिस्ट जो नमीनतम जानकारी है उसको हम किसानों तक पहुचाते हैं हमारे हैं एक किसानों है तो छोटे-छोटे किसान बनाते हैं यह जो मेरे हाथ में देख रहे हैं मेज सेलर है यह मक्के के दाने को निकालने का काम करता है जब हम इसमें मक्के को गुमाते हैं तो उसका दाना आसानी से निकल जाता है और इसकी भी बहुत अच्छी डिमांड हम हमारा उदेश से कि हम इस क्रिसी उत्पात केंद्र की साहता से हम इस उत्पात को किसानों तक पहुँचाएं। करके आती है हम उसके यहां उसका प्रदर्शन करते हैं और किसान को प्रिसिक्षन के माध्यम से और तरह तरह से हम जो तक्निकी ग्यान हमारे अंसंधा निदेशाले के द्वारा स्रजित होता है उस ग्यान को ट्रेनिंग के माध्यम से उस ग्यान को अग्रम पंक्ती रिया संचालित होता है और इस संचालित से एक उत्पात क्रिशी के इन्दर विख्शित किया है और इसका सबसे बड़ा उद्देश जो हमारे क्रिशी के परणाम सरूप जो तरहतरी की हमारी फसले होती है इन फसलों के संद्रक्षण के लिए इनके प्रसंसक्राण के लिए हम तरहतरे की उत्पाद हमारे उत्पाद किंद के माध्धम से हम बेचना चाहेते हैं और ये सारे की सारे उत्पाद हमारे क्रिसी के प्रणाम स्वरूप या क्रिसी के दोरे जो तक्नीकी इजाद की गई है उन्ही का प्रतिफल है जो हम उत्पाद केंद के माध्धम से हमारे किसान भाईयों के लिए एक सुद्ध आहार के रूप में सुद्ध तरीके से वेग्या यह तरह अत्पाल Candा heartfelt के दोरा मारे किसानों के यह की पाड़ारा तो इस पकाL से एक्रवार बिदerta के ऀत्वारे इत्वार मेरे इत्वार रंत उसकी आत जाता है और इस पकार से अनेक किसानों के लिए और किसानों के हमारे किसानों के उनेकresиниत ताकि और राज के जंजन में और हमारे किसानों के पास तक पहुंसकें और वो हमारी तक्निकी से परचित हों हमारे क्रिशी उत्पास से परचित हों और इनको अपना करके वो अपना विकास करें कि दराओ के लो और बताओ और यह क्या भया जी बस इतनी सी रोसाहीं आ ट Цres किसान भाई आज ही अपने जिले की नस्दी की भूमी परिक्षन प्रयोक्षाला में मिट्टी की जांच जरूर करवाएं और मिट्टी में पोशक तत्व, नमी व पौधी के विकास को देखते हुए केवल जरूरत के अनुसार ही पोशक तत्व डालें और हां मिट्टी में गं मिट्टी से नाइट्रोजन उपलब्ध कराने वाले उर्वरकों जैसे नीन लेपित यूरिया को प्राथ मिक्ता दें और यूरिया का पत्तों पर छिड़काव करें अरे वाह तू तो सच मुश समयदार हो गया रहे अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें जिला क्रिशी अधिकारी या किसान कॉल सेंटर अम्मा खाना देदो ना सबर कर गोलू अभी डाल नहीं गली है तु फिकर ना कर गोलू कि अम्मा अबकी बार अपनी डाल खुब गलेगी क्या मतलब जी अब की बार एन फैसम के तहट डाल की पैदावार को बढ़ाने के तरीकों को दिखाने के लिए डेश में एक हजार शेतर चुने गए हैं जिसमें हमारा इलाका भी आ गया है पर इस ते हमें क्या फाइदा हमें पांच एकल खेती के लिए खाद और कीट नाशक के अलावा बढ़िया बीजों की एक मिनी किड भी मिलेगी अरी भागवान सरकार ने दलहन का समर्धन मुल्य भी खूब बढ़ा दिया है और इनकी खरीद का भी पूरा इंतजाम कर लिया है इससे आंदरी बढ़ेगी और फिर हमारा गोलू अच्छे स्कूल में जा करके क्रिशी वैज्यानिक बनेगा क्या करूँ मैं ऐसे ही करूँगा अच्छा मैं जा रहा हूँ जी जी किसे बात कर रहे थे इतना हससकर किसान कॉल सेंटर विशे शग्य से खेती के बारे में सला ले रहा था सुबह भी? रात को भी? किसान कॉल सेंटर सुबह छे बजे से रात को दस बजे तक खुलता है रवीवार को भी? हाँ भई साल के 365 दिन खुलता है और इतना फोन का बिल कौन भरेगा? अरे किसान कॉल सेंटर की सेवा मुफ्त है पर तुम ये सब क्यों बूच रही हो? मैं तो कुछ आरी समझी थी किसान भाई कृषी समंदे समस्याओं का अपनी भाषा में तुरं समाधान पाने के लिए पूरे भारत में किसी भी पोन से प्राश्ट्रे हेलप लाइन नबर 180-100-1551 पर संपर करें किसानों का दोस्त किसान कॉल सेंटर नई भववे धार जी बरसा के बीना नई भव वव नहींही ववे बड़ा पार जी मेह centralized के बीना मेह नत के बेटाम और धरती पूथ किसान मेह नट के बेताम और धरती पूथ किसान अरे जंबो जी उजन तू के बांचे तुरे सिती प्रानगा नहीं होएगा नहीं होएगा नहीं होएगा नहीं होएगा तुछार मन के बहुत स्वागत है जय जोहार है यह सोच कि हमने किसी दर्शन की कारिक्राम में देखावात अन्य संगवारी हो दलहन के जो न फसल हो थे तुमन जाना तो जो न दाल है तेनलब प्रोटीन के अच्छा फंडार मने जाते सफे साथ मांदा के जो न फसल है तेकर कीमत ऋजयादा मिल थे जो है तो जो वीचित के मौशंवन होतों समय मां मूं के खेती कैसे करे जाए एकरप मुत केS flying कि नियुंक आख लगाून के खेती हैं तो सबसे पहली का होि ही कि खेत लक्क कि से त्यार करें हो कावर की खेत में बन कचरा रिथे या अन्नानम प्रकार के माटी हो थे कनहार, डोमसा इसे तक माटी ला कतका खोदे जाए कैसे उखर कचरा साप करे जाए और मांदा के जरुवत है की नहीं आवा सबसे पहली जानतार मुंग बर खेत की तेयारी कैसे करे जाए यदि उचित सिचाई सुविधा उपलब्द हो तो सभी प्रकार की भूमी में मूंग की खेती सफलता पुर्वक की जा सकती है जल निकास फ्योस्था के साथ साथ अधिक जल धारन ख्षमता वाली डोरसा और कनार भूमी जिसका की पी एचमान साथ से आठ के बीच हो मूंग के लिए उप्युक्त होती है खेत की तयारी करते समय नमी की कमी होने पर पलेवा करके खेत की जुताई कर देनी चाहिए देशी हल या कल्टिवेटर से दो तीन बार खेत की गहरी जुताई करनी चाहिए जुताई के बाद पाटा लगा कर खेत को अच्छी तरह से समतल कर लेना चाहिए दिमक के प्रकोप से बचाओ के लिए अंतिम जुताई के समय क्लोर पारिफास एक दशमलो पांच पतिशत चुरुन बीस किलोग्राम प्रती हेक्टियर के हिसाब से खेत में मिलाना चाहिए अद दूसर महत्तम के चीज का होते हां संगवारी पानी जल के प्रबंधन कैसे करे जाए कावर अलग-अलग फसल में पानी अलग-अलग लाग थे और बहुत अलग-अलग विधी घलो हें देखें तो सबसे बड़ी है विधी का हो ही और मुंग बर सुरुवाती मा बीच मा फूल फरक बेर मा लगातार पानी कैसे देल लगी अवा जानी मुंग के खेती बर जल के प्रबंधन ग्रिश्म रितु में सिचाई का विशेश महत्तो होता है पहली सिचाई बोने के 20 दिन बाद और बात की सिचाईयां 10 से 15 दिन के अंतराल पर करनी चाहिए सिचाई करते समय इस बात का ध्यान रखें कि भूमे में पानी एकत्रित ना हो सिचाई के लिए यदि डिप एरिगेशन या टपक पद्धती का प्रयोग क्या जाए तो ये किसानों के हित में होता है डिप एरिगेशन से जहां जल का अपवेर उतता है वहीं जल में घुलनशील उरुवरखों को सिचाई के साथ ही साथ समूचे खेत में एक समान मातरा में फैलाया भी जा सकता है संगी ओफर के प्राण होते खातू जितका अच्छा खातू या जदका बढ़िया भुईया रही जिन बढ़िया खात दिके तत्वर ही तेखर जुन फर होई पाउधा के तिन बढ़िया होते चिकन होते बहुत होते कस के फर थे बीमारी घरों नहीं लगा मूंग बर बढ़िया अच्छा फसल्द है बढ़िया उखर उत्पादन होए उन ज्यादा बीमारी जहन लगाए एक अब कौन-कौन प्रकार के खातू देल लगी कब-कब देल लगी कटका कटका मात्रम देल लगी और दे के सबसे बढ़िया विधी का हो सकत है ये चारो बा करया बीच कहले कवकनाशी थायरंम या 22 द्वरशूंग बिचो पहले कवकनाशी धायरं या 22,5 ग्राम प्रती किलोग्रां से अफचारीक करें इसके बाद उप्चारित बीच को राइजोभिय कल्चर है और पी एसबी के 5-10 ग्राम प्रती किलो बीच के खिक्रंग से उप rewarded कर शिग्र बॉआई करना चाहिए। बीच की बॉआई देशी हल के पीछे कुडों से या सीडड्रिल से करनी चाहिए। बीच को 5-6 cm गहराई पर वोना चाहिए। मुंग के लिए कतार से कतार की दूरी 30 cm और पौधे से पौधे की दूरी 10 सेंटीमीटर उप्युक्त होती है मुंग की फसल के लिए 15 से 20 किलोग्राम नतरजन 50 से 60 किलोग्राम स्फूर और 20 किलोग्राम पोटाश प्रती हेक्टेर देना चाहिए उर्वरक की सारी मात्रा भुवाई के समय कूड में देना चाहिए छिड़काव विधी से उर्वरकों को देने से फसल को समुचीत लाव नहीं मिल पाता है इस बात का भी किसानवाई धियान रखें निंदा नियंतरन के लिए बासालन या स्टांप 30 एक से देढ़ लिटर सक्री तत्व प्रती हेक्टियर अंकुरन के पहले प्रयोक में लाना चाहिए 25 से 30 दिन तक निदाई करने से फसल को लाव होता है बढ़िया फसल तैयार है सब कुछ बढ़िया संगी हो तो एक ठंची से भारी नुक्सान हो एक डर रही थे मूंग के प्रबंधन मूंग के खेती मा कैसे करे जाए मूंग की फसल पर लगने वाले कीट और रोगों का विशेशग्य या जानकरों की सलाह पर वग्यानिक विधी अपनाते हुए उप्चार करना चाहिए मूंग की फसल में लगने वाला प्रमुख रोग है पीला मोजिक इसके बचाव के लिए रोगर का 1.5 मिली लीटर प्रती लीटर पानी का छिड़काव करना चाहिए दूसरा प्रमुख रोग है भबूतिय रोग इससे बचाव के लिए कार्बेंडाजीम एक ग्राम प्रती लीटर पानी का छिड़काव किया जाना चाहिए मूंग का दलहनी फसलों में विशिष्ट इस्थान है पिछले कुछ वर्षों से मूंग के रगवे में 36 गड़ में काफी वृध्धी देखी गई है मूंग का उत्पादन हमारे राज्य में अत्या दिखो इस बात की असीम संभावनाएं है हमारे राज्य में मूंग की फसल वांचित मातरा में प्राप्त की जा सकती है यदि कुछ बातों के प्रती हमारे किसान बंधों सचेत हो जाएं जैसे मूंग की उचित किस्म का प्रयोग ना किया जाना, उर्वरक प्रवंधन में कमी, कीट और रोगों का व्यापक प्रकोप बगेहरा मूंग की फसल प्रकाश और तापकरम के प्रती असंवेदनशीर होती है इसलिए इसे तीनों रित्वों में उगाया जा सकता है मूंग की फसल कम आउधी की होती है, इस वज़ा से इसे फसल चक्र में आसानी से लिया जा सकता है दलहनी फसल के पौधे की जड़ों पर उपस्थित ग्रंथियां वायू मंडली नत्रजन ग्रहण कर पौधों को उपलब्ध कराती है जिससे की भूमी की उरुवरा शक्ती बढ़ती है, साथी ये फसले मिट्टी में कार्वनिक तत्वों को बढ़ाती है जिन किसान भाईयों के पास सिचाई की सुविधा है, वे ग्रिश मकाल में मून की खेती कर अधिक उत्पादन और लाव प्राप्त कर सकते हैं खिस्मों का चुनाव अधिक उत्पादन प्राप्त करने की एक प्राथमिक आवशक्ता होती है के 859, पूसा 16, ML13, TARM1, TAMRM21, पैरी, HUS12, प्रग्या, माल्वी जोती, पूसा विशाल, जे एम 721, बी एम 4, पूसा 951, CO6, ये सभी मूंग के उन्नत किस्मे हैं किसान भायों को ऐसी ही किस्मों का चैन करना चाहिए इन उन्नत किस्मों में कीट और रोगों की संभावना अपेक्शाक्रित कम होती है वैसे तो मूंग की बूआई के लिए फरवरी माह का महिना अच्छा होता है लेकिन विलंब होने की दशा में बूआई अप्रेल में भी की जा सकती है इसके बाद बूआई करने से गर्मी में तेज वायू के चलने के कारण फूल जड़ सकते हैं और उत्पादन पर विपरित प्रभाव पढ़ सकता है साथ ही फसल पकने के पहले मानसुन से फसल को ख्षती पहुच सकती है जब खेत में 80-90 प्रतिशत फलियां पक कर काली पढ़ने लगे तब कटाई कर देनी चाहिए फसल को सुखा कर गहाई करें और 10-12 प्रतिशत नमी पर भंडारण करना चाहिए ग्रिश्म कालीन मूंग की फसल को फसल चक्र के रूप में अपनाना चाहिए उदारण के तौर पर हम ये बताना चाहेंगे कि खरीप में धान के बाद मूंग की फसल उगाने से मृदा की उर्वरा शक्ती बनी ही रहती है हीरा सही का अला जतन कर रखना तो हीरा सही का अला जतन कर रखना तोर कर ले जग मायां जोर भगती के माला जन तोर तरस रही जाए जिया मूर हीरा सही का अला जतन कर रखना तोर हीरा सही का अला जतन कर रखना तोर कर ले जग मायां जोर भगती के माला जन तोर तरस रही जाए जिया मूर भगती के माला जन तोर तरस रही जाए जिया मूर जल कत न दिया के धार कत तनिरे फिर दत अगर लहराए सुख तोरे हरी अरे हरी अरे धन्या मन तोरे माया उप जाए पुझा भगती मतो रम लगन मतो मन लाला गाले भैया मूर तरस रही जाए जिया मूर मन लाला गाले भैया मूर तरस रही जाए जिया मूर पाही पीले भगती के लगन लगाले तने मन तोरे हरी आले मार तोला यम के रे लाठी तोला जम के सब तोला सुर्ता सताए दियना कस बरे तोर दियना कस बरे तोर कर तोर भगती अंजोर तरत रही जाए जी आमू करे तोर भगती अंजोर तरत रही जाए जी आमू फीर सही काया लजतने कर रखना तोर कर ले जगे माय जोर भगती के माला जन तोर तरस रही जाए जी आमू भगती के माला जन तोर तरस रही जाए जी आमू भगती के माला जन तोर तरस रही जाए जी आमू संगी हो दलहन के खेती हा नगदी पैसा दे बर बहुत बढ़ी अचीज माने जाते संगवारी हो उखरे सेती आज हमना जोन बिधी से मूं के खेती करे बर बताया हैं उखी बिधी से तुमन मूं लगावा और खूप कमावा अवया दरी बर फिर एक नमावी सहले के तुहर से वा महाजीर हो वो तब तक बर जम्बो संगवारी मनला जै जोहार